हेलो कीट्स, तोड़े वी विल डू आ एक्टिविटी, ओके, पेस्टिंग शेप्स, मैच्स में आपने शेप्स के बारे में पढ़ा है न, रक्टैंगल, स्क्वेर, ट्राइंगल, सर्कल, आज हम उन्ही शेप्स को यूज करके एक रोकिट बनाना सिखेंगे, इसके लिए हमे चाहिए एक बिग रक्टैंगल, यह हमारे पास है, थ्री ट्राइंगल, थ्री सर्कल्स, एड एट थिन स्टिप्स, ओके, अब हम इनकी हेल्प से अपना एक रोकिट त्यार करेंगे, और पेस्टिंग के लिए मेरे पास यहां पर फैविकोल है, यहां पर एक्टिविटी स्न नेपशोट दिया गया है, इसी की हेल्प से आज हम रोकिट बनाएंगे, ओके, सबसे पहले मैंने अपनी रक्टैंगल शेप ले लिए, और फिर मैं उसके उपर मेरी ट्राइंगल शेप को पेस्ट करूँगी, इस तरीके से, इस तरीके से मैंने इसको पेस्ट कर दिया है, अब मैं यह दो ट्राइंगल शेप लूँगी, और इनको रोकिट के बिल्कुल बोटम पे पेस्ट करूँगी, इस तरीके से मैंने पेस्ट कर दिया है, इसी तरीके से दूसरी ट्राइंगल शेप मैं रोकिट के बोटम में पेस्ट कर दूँगी, अब यहां मेरे पास तीन सर्कल है, इनको मैं बिल्कुल रोकिट के सैंटर में तीनों सर्कल्स को पेस्ट कर दूँगी, इस तरीके से, अब मैं इन स्ट्रिप्स को रोकिट के बिल्कुल नीचे, इस तरीके से सभी स्ट्रिप्स को बन बाई बन करके पेस्ट कर दूँगी, यह आप अपनी मम्मा की हेल्प से कर सकते हो, इस तरीके से मैं सारी स्ट्रिप्स रोकिट पे लगा दूँगी, देखे इस तरीके से मैंने अपनी सारी स्ट्रिप्स नीचे पेस्ट कर दी है, अब मैंने इसमें एक रक्टैंगल शीट और ट्रैंगल और सर्कल थ्री शेप्स का यूज़ किया है, अब हमें ये अपने घर पर बना कर देखना है ओके बच्चो और फिर ये बना कर आपको इस पेज पर अपना रोकेट ऐसे पेश्ट करना है ओके कीट्स ये सभी को करना है ओके बाबाई टेक केर